भारतीय संस्कृति पुरातन काल से ही शौर्य की उपासक रही है। व्यक्ति और समाज के रक्त में वीरता प्रकट हो, इसीलिए दशहरा का पर्व मनाया जाता है। साधारण लोग यही मानते हैं कि इस दिन भगवान श्री राम ने लंकापति रावण का वध किया था। यानी सत्य का दामन पकड़े भगवान श्री राम ने असत्य और पाप कर्मा का वध कर विजय प्राप्त की थी। समय ने इसे अधर्म पर धर्म की विजय करार दिया, परंतु दशहरा का इतिहास वास्तव में इससे पुराना है। धार्मिक साहित्य खंगालें तो इस पर्व के संबंध में कई अन्य कथाएं भी मिलती हैं। दशहरा का पर्व हर वर्ष आश्विन मास की शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को मनाया जाता है। दशहरा के दिन लोग रावण के पुतलों को जलाते हैं। इस त्योहार को अच्छाई की बुराई पर जीत के रूप में मनाया जाता है। हम आपको बताएंगे कि रामायण में श्री राम और रावण का युद्ध कितने दिनों तक हुआ था। आपको बता दें कि रामायण के अनुसार प्रभु राम और रावण के बीच भयंकर युद्ध हुआ था। इस युद्ध के बाद भगवान राम ने युद्ध में सफलता हासिल हुई थी। उस दिन से ही हर वर्ष दशहरा का पर्व हमारे देश में मनाया जाता है। इसके बाद भगवान राम और रावण का युद्ध कुल आठ दिनों तक चला था। लेकिन कुछ मान्यताओं के अनुसार यह भी बताया जाता है कि यह युद्ध चौरासी दिनों तक चला था। आपको यह युद्ध शुरू हुआ तो कई कोशिशों के बाद भी रावण को हरा पाना असंभव था, क्योंकि जैसे ही रावण का सिर उसके धड़ से अलग किया गया, तब उसका दूसरा सिर उत्पन्न हो जाता था।